हेलो एवरीवन गाइज, अगर आपने UDISE plus पर स्टूडेंट्स का डेटा अपलोड कर दिया है तो आप अपने स्कूल के सभी स्टूडेंट्स की लिस्ट को देख सकते हैं। किसकी स्टूडेंट की प्रोफाइल कंप्लीट है या इनकम्प्लीट है, ये सब आप कैसे देख सकते हैं, चलिए सीख लेते हैं। सबसे पहले आपने UDISE plus पर Student module में लॉगिन कर लेना है। तो गाइज लॉगिन करने के बाद आपको Student module का डैशबोर्ड ओपन होगा। यहाँ पर आपने लिस्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट्स पर क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद आपके स्कूल के अंदर क्लास वाइज जितने भी स्टूडेंट्स होंगे उनकी लिस्ट यहाँ पे शो हो जाएगी क्लास वाइज। तो क्लास के सामने बिल्कुल आपको सेम रो में लास्ट पे स्टेटस का बटन मिलेगा। इस स्टेटस के बटन के नीचे जिस जिस भी स्टूडेंट का स्टेटस कंप्लीट होगा, जिस भी स्टूडेंट की प्रोफाइल कंप्लीट होगी तो यहाँ पे कंप्लीटेड लिखा आएगा। अगर किसी स्टूडेंट की प्रोफाइल कंप्लीट नहीं है तो यहाँ पे इनकम्प्लीट लिखा आएगा। तो गाइज आप एक एक करके देख सकते हैं किसकी स्टूडेंट की प्रोफाइल कंप्लीट है या इनकम्प्लीट है। जिसकी इनकम्प्लीट है तो उसको आपने कंप्लीट करना है। तो गाइज इस तरीके से आप अपने स्कूल के अंदर जितने भी स्टूडेंट हैं जो जिनकी प्रोफाइल सक्सेसफुली कंप्लीट हो गई है UDISE plus पर, उस, उनकी लिस्ट को आप चेक कर सकते हैं। तो इसके अलावा आप स्टेटस भी चेक कर सकते हैं, जिन जिन स्टूडेंट का स्टेटस कंप्लीट है या जिनका इन प्रोग्रेस है या इनकम्प्लीट है, वो सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। मान लो मैं इन प्रोग्रेस पर क्लिक करता हूँ तो अभी मेरे स्टूडेंट जितने भी हैं स्कूल के अंदर उन सबकी प्रोफाइल कंप्लीट है, तो यहाँ पे एम्प्टी आ रहा है। अब मैं कंप्लीटेड पे जब क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जो भी स्टूडेंट्स है इन सब की प्रोफाइल कंप्लीट हो चुकी है। तो इस तरीके से अगर आप अभी काम कर रहे हैं, प्रोफाइल कंप्लीट कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको एक और ड्रॉप डाउन में बटन मिलेगा इनकम्प्लीट का। तो आप इनकम्प्लीट के बटन पर भी क्लिक करके देख सकते हैं कि आपके कितने स्टूडेंट्स की प्रोफाइल जो है वो इनकम्प्लीट है। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए। Thanks for watching.